हेलो एवरीवन, मैं हूँ रीना और आप सभी का स्वागत है Reena Ki Duniya में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन 65। आप घर पे आसानी से बना सकते हैं और अगर आप चिकन लवर हैं तो आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आने वाली है। तो चलिए फटाफट रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो चिकन 65 बनाने के लिए यहाँ पे हमने 500 ग्राम बोनलेस चिकन ली है। चिकन को सबसे पहले दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लें। यहाँ पे चिकन को हमने वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद इसको करना है मैरिनेट। तो मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले इसमें जाएगा एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच इसमें जाएगा हरी मिर्च का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है, आप यहाँ पे आप अपने हिसाब से तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग जाएगा नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार ही नमक ऐड करें। और उसके बाद इसमें जाएगा ये चिकन 65 मसाला। चिकन 65 मसाला मार्केट में ईजिली मिल जाता है। अगर आपके पास चिकन 65 मसाला नहीं हो तो इसके जगह पे एक से डेढ़ चम्मच चिकन मसाला ऐड करें। तो यहाँ पे हमने चिकन 65 मसाला ऐड कर दी है। उसके बाद इसमें ऐड करना है दो चम्मच दही। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच दही ऐड कर दी है और दही ऐड करने के बाद इसमें जाएगा एक से डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं हो तो इसके जगह पे आप अरारोट डाल सकते हैं और अरारोट भी नहीं हो तो थोड़ा सा सूजी लें और बारीक मिक्सर जार में पीस के वो भी आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर दी है डेढ़ चम्मच के करीबन। और उसके बाद इसमें जाएगा एक नींबू का रस। तो यहाँ पे हमने नींबू का रस भी ऐड कर दी है और इसके, इसमें जाएगा चुटकी भर फूड कलर। अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह पे आप एक से डेढ़ चम्मच सोया सॉस ऐड कर सकते हैं। और फूड कलर ऐड करने के बाद जाएगा आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। तो यहाँ पे हमने गरम मसाला को भी ऐड कर दी है और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स करना है ताकि चिकन और मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरह से मिक्स करना है। आप चाहें तो चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे मैं हाथों से मिक्स कर रही हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने अच्छे से इसको मिक्स कर दी है। और मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा लास्ट में एक अंडा। अंडा डालने से कोटिंग अच्छी आती है चिकन में। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इस तरह से आपको मिलाना है वापस से। तो आप देख सकते हैं हमने अच्छे से इसको मिक्स कर दी है। और मिक्स करने के बाद चलिए इसमें ढक्कन लगा देते हैं। और ढक्कन लगाने के बाद इसको एक से डेढ़ घंटे के लिए इसको छोड़ देना है मैरिनेट होने के लिए। आपको बहुत ज़्यादा जल्दी हो तो 20 मिनट के लिए इसको ज़रूर रखें। तो चलिए मैं इसको फ्रीज में रख देती हूँ एक से डेढ़ घंटे के लिए। आप चाहें तो कॉर्नर, किचन कॉर्नर टॉप पे भी रख सकते हैं। तो चलिए डेढ़ घंटे के बाद चिकन को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डेढ़ के घंटे के बाद चिकन कितने अच्छे से मैरिनेट हो गया है। और आपको साइड से थोड़ा सा पानी दिखता होगा, तो आप चाहें तो पानी को निकाल सकते हैं या इसी में मिक्स कर सकते हैं। तो मैं पानी को इसी में मिक्स कर देती हूँ। तो चलिए एक बार वापस से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने मिक्स कर दी है। तो चलिए इसको फ्राई करने के प्रोसीजर में चलते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस पे तेल गरम होने के लिए रख दी है। तो तेल हमारा यहाँ पे गरम हो गया है। तो गरम होने के बाद तेल में एक एक करके इस तरह से चिकन को ऐड करना है और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखें। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे आपको नहीं फ्राई करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सारी चिकन को ऐड कर दी है तेल में और गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं एक साइड से गोल्डन हो गया है तो इसको पलट देना है इस तरह से। और पलटने के बाद दूसरे साइड से भी गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई होने देना है चिकन को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी कलर आई है। तो चिकन यहाँ पे हमारा फ्राई हो गया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी और एकदम अंदर से जूसी बना है हमारा चिकन सिक्सटी फाइव। तो चलिए दूसरे बैच को भी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में चिकन को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने चिकन को ऐड कर दी है। तो एक साइड से गोल्डन हो गया है। तो चलिए इसको पलट देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने चिकन को पलट दी है। दूसरे साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने देना है।
तो यहाँ पे दूसरे साइड से भी चिकन गोल्डन ब्राउन हो गया है तो चलिए इसको निकाल लेते हैं और बाकी के सारे चिकन को इसी तरह से फ्राई कर लेना है। तो चलिए चिकन हमारा फ्राई हो गया है तो फटाफट सर्व कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा चिकन सिक्सटी फाइव बन के गर्मा गर्म तैयार है, एकदम क्रिस्पी और अंदर से जूसी और साथ में है ग्रीन चटनी। तो आप देख सकते हैं कितनी यम्मी और टेस्टी दिख रही है। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो।